सो फाइनली नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में। एक और नए वीडियोस में आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूं, जिसके अंदर आज हम बात करने वाले KPGM data analytics virtual internship program के बारे में। बता दूं, ये virtual internship प्रोग्राम होने वाले जिसे आप लोग सिर्फ और सिर्फ कुछ घंटे में अपने घर में बैठ करके ऑनलाइन कंप्लीट कर पाएंगे। बता दूं, इस internship को कंप्लीट करने के बाद आपको एक वैल्यूएबल सर्टिफिकेट भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। सो बेसिकली जो स्टूडेंट यहाँ पर आगे जाकर के डेटा साइंस के फील्ड में अपने करियर को बनाने के बारे में सोच रहे हैं या फिर इस फील्ड में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, उनके लिए वर्चुअल एक्सपीरियंस प्रोग्राम बहुत ही वैल्यूएबल साबित होगी। बता दूं, इस प्रोग्राम के अंदर आपको तीन टास्क दिए जाएंगे। तीनों टास्क को कंप्लीट करने के बाद आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे जिन्हें टास्क समझ में नहीं आती, क्योंकि टास्क का फॉर्मेट यहाँ पर टेक्स्ट में रहता है जिसे पढ़कर आपको समझ नहीं होगी। तो मैं आप सभी को बता दूं, आप सभी के लिए इस टास्क को आसान बनाने के लिए मैंने एक टेलीग्राम चैनल भी बना रखा है, जिसकी लिंक भी मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखी है, जिसके अंदर टास्क से रिलेटेड जो भी एग्जाम्पल आंसर होगा वो मैं आप सभी को अपने टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा, उसे आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके हेल्प से आप लोग इस टास्क को यहाँ पर कंप्लीट कर पाएंगे। और लास्ट में मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, ये कोई हायरिंग नहीं की जा रही है kpgm की तरफ से और ना ही ये कोई पेड internship होने वाली है। बहुत सारे लोगों ने वीडियोस बनाया कि ये एक ये हायरिंग की जा रही है kpgm की तरफ से, लेकिन ये बस एक virtual internship प्रोग्राम होने वाला है जिसे आप लोग घर बैठे कंप्लीट करेंगे। आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत एक्सपीरियंस होगी किस तरीके से आपको ऑफिस में काम करने होंगे। तो पूरी इंफॉर्मेशन के लिए सीधे चलेंगे लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। सो फाइनली हम लोग यहाँ पर फॉरेक के ऑफिशियल साइट में आ चुके हैं, जिसके बारे में आप सभी ने सुन रखा होगा। इसके ऊपर मैंने पहले भी कई सारे वीडियोस बना रखा है। बात करेंगे आज के इस वीडियो में data analytics जो कि kpgm की तरफ से आप सभी को प्रोवाइड की जा रही है, जिसके अंदर आपको क्या क्या यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाली है। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूंगा टास्क के बारे में आप लोग क्या क्या चीजें यहाँ पर सीखिएगा, जिसमें कि डाटा क्वालिटी एनालिसिस होने वाली है, एनालिटिकल डैशबोर्ड क्रिएशन होने वाला है। दूसरे टास्क के अंदर आपको data analytics कस्टमर सेगमेंटेशन के बारे में बताया जाएगा, डाटा ड्राइवन प्रेजेंटेशन के बारे में आप सीख पाएंगे। तीसरी यहां पर आती है data dashboard, data visualization, presentation. देखिए, डाटा साइंस के कोर्सेज भी अगर आप लोग कर रहे हैं या फिर इस फील्ड में आगे कैरियर भी बनाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर डाटा विजुअलाइजेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्रेजेंटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक्सेल का सीखना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी के साथ इस टास्क के अंदर आपको ये सारी चीजें प्रोवाइड की जाएगी। बता दूं, यहाँ पर टेबल्यू का भी आप लोग यूज कर सकते हैं। टेबल्यू डाटा विजुअलाइजेशन टूल होता है जिसे आज के समय में data analytics के लिए बहुत ज्यादा यूज किया जा रहा है। सो फाइनली कुछ इसी तरीके का आपको टास्क यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। मैं आपको एक बार यहाँ पर अंदर जाकर दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पर सारे टास्क को कंप्लीट कर लिया, उसके बाद मैं आपको अपनी सर्टिफिकेट भी दिखाऊंगा। तो जैसे आप टास्क के अंदर चले जाएंगे, यहाँ पर welcome to the KPGM AU data analytics virtual internship program के बारे में आपको सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर सारे टास्क को मैंने कंप्लीट कर रखा है। टास्क क्या होने वाला है मैं आपको आगे बताता हूँ, मैं आपको पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ ताकि जो लोग नए उन्हें भी यहाँ पर समझ में आ जाए किस तरीके से यहाँ पर इनरोल करना है। सो फाइनली लिंक के थ्रू आप लोग इस डैशबोर्ड पर पहुंच जाइएगा, जहां पर आपको क्या करना है, रजिस्टर नाउ का एक ऑप्शन दिख जाएगा। यहां पर आपको सिंपली जाकर के क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप इस प्रोग्राम के अंदर इनरोल हो जाएंगे। आपको सबसे पहले यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है गूगल के थ्रू, उसके बाद इस प्रोग्राम के अंदर आप इनरोल हो जाएंगे। कुछ आपसे छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आप सभी को यहाँ पर अपने हिसाब से सारे क्वेश्चंस का यहाँ पर जवाब दे करके आगे बढ़ते जाना है। आप देख सकते हैं बहुत ही छोटे छोटे क्वेश्चन है, बस आपको क्लिक करना और आगे यहाँ पर बढ़ते जाना है। सो फाइनली हमारे यहाँ पर टास्क वन आ चुका है, जिसके अंदर डाटा क्वालिटी असेसमेंट होने वाली है। बता दूं यहाँ पर assessment of data quality and completeness in preparation for analysis आपका बेसिकली यहाँ पर टास्क क्या होने वाला है। बस आपको एक डाटा सेट यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा, जिसे आपको यहाँ पर जिसके क्वालिटी को आपको चेक करना है, क्या वो आगे की एनालिसिस प्रोसेस के लिए आपका डाटा यहाँ पर तैयार है या फिर नहीं, यही बस आपको यहाँ पर चेक करना होगा, जिसके बारे में टेक्स्ट के थ्रू आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब देखेंगे यहाँ पर नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर एक रिसोर्सेज भी दी गई, जिसे आप लोग चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। Click here to download file का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ अगर बात करें अनलॉक एग्जाम्पल आंसर की, तो इसे आप लोग अभी अनलॉक नहीं कर पाएंगे। मैंने यहाँ पर अनलॉक कर लिया, इसे मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर भी भेज चुका है, जिसके थ्रू आप लोग यहाँ पर इस टास्क को आसानी से समझ करके कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये तो बात होगी यहाँ पर टास्क के बारे में, आप लोग एक बार अपने तरीके से भी पढ़ लीजिएगा अगर आप लोग जेन्युइन अटेम्प्ट करना चाहते हैं। अगर आप लोगों को सिर्फ सर्टिफिकेट चाहिए, चाहे वो किसी भी रीजन के लिए चाहिए, तो यहाँ पर सर्टिफिकेट कैसे लेना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली नीचे चलते जाना है। यहाँ पर आप देखेंगे ड्रॉप फाइल here और क्लिक टू अपलोड, यहाँ पर एक फाइल को अपलोड करना है। फाइल में क्या होने वाला है तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ईमेल लिखना होगा, ठीक है, अपने क्लाइंट को एक ईमेल लिखना होगा। आपका टास्क भी बेसिकली यहाँ पर यही होने वाला है, तो उसे लिख करके आप लोग यहाँ पर इसे अपलोड कर दीजिएगा। आप लोग डॉक्यूमेंट में भी कर सकते हैं। सो सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इस रिसोर्सेज को, जिस रिसोर्सेज के बारे में मैंने आपको बताया, इसे भी आप लोग यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। इसे यहाँ पर रीनेम कर दीजिएगा। और यहाँ पर एक प्रॉब्लम है फॉरेक के ऑफिशियल साइट में, यहाँ पर आप किसी भी फाइल को यहाँ पर अपलोड करते ये चेक नहीं करता उस टाइम, तो आपका टास्क यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और आपको सर्टिफिकेट भी यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा सारा टास्क है, मेरा सारा एग्जाम्पल आंसर है। तो यहाँ पर हम लोग अपने पहले टास्क को कंप्लीट करने के लिए फाइल को अपलोड करते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेगा, जैसे आपके यहाँ पर फाइल अपलोड होगा यहाँ पर एक सक्सेसफुल का नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिसके बाद आप समझिएगा आपका टास्क यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी टाइम लेगी, जिसके लिए आपको यहाँ पर बैठकर इंतजार करना होगा। सो फाइनली हमारा पहला टास्क कंप्लीट हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन का यहाँ पर मैसेज भी आ चुका है, जिसके बाद आपको mark as complete and proceed to the next task इस बटन पे जाकर के क्लिक करना होगा। सो फाइनली मुझे यहाँ पर एक प्रॉब्लम दिखी, आप देखेंगे यहाँ पर uploading your work for review यहाँ पर एक ऑप्शन आता है, ये लिखा हुआ आता है, लेकिन ये होते रहेगा, ये यहाँ पर चलता ही रहेगा, ये रुकेगा ही नहीं। तो फाइनली आप लोग क्या कर सकते हैं, जैसे नेक्स्ट टास्क आप देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है, आप यहाँ से इसे सिंपली कट कर पाएंगे। कट करने के बाद आप लोग यहाँ पर इसे नेक्स्ट टास्क पे जाकर के क्लिक कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, आपका टास्क टू में यहाँ पर आप लोग पहुंच जाइएगा। दूसरा टास्क यहाँ पर क्या होने वाला है, डाटा इंसाइट्स का होने वाला है, जिसके अंदर targeting high value customers based on customer demographics and attributes. तो यहाँ पर दूसरे टास्क में क्या होने वाला है, पहले टास्क में जो आपको डाटा दिया गया था उसके हेल्प से आप सभी को यहाँ पर टारगेट करना है, जो किस पे बेस्ड रहेगा, कस्टमर के डेमोग्राफिक्स और एट्रीब्यूट्स पे यहाँ पर बेस्ड होने वाला है।
आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन टास्क के बारे में प्रोवाइड की जा रही है। यहाँ पर भी एग्जाम्पल आंसर है जो अभी अनलॉक है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, जहाँ पर मैं आप सभी को एग्जाम्पल आंसर भेज दूंगा। सो फाइनली यहाँ पर आपको बहुत सारे रिसोर्सेज यहाँ पर दिए जा रहे हैं, जिसमें कि आपको यहाँ पर देखेंगे एक यहाँ पर आपको एक्सेल फाइल भी प्रोवाइड किया जा रहा है, एक्सेल फाइल भी प्रोवाइड की जा रही है, एक पीपीटी भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है प्रेजेंटेशन के लिए। तो इसे भी आप लोग यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें मॉडिफिकेशन करके इसे अपलोड कर सकते हैं। तो बेसिकली दूसरे टास्क में क्या करना है, आपको पीपीटी को यहाँ पर अपलोड करना है। हालांकि यहाँ पर ऐसा कुछ लिखा नहीं गया है, यहाँ पर सीधा लिखा गया ड्रॉप your files और क्लिक टू अपलोड। यहाँ पर आपको अपने फाइल को अपलोड करना है। फाइल के फॉर्मेट के बारे में यहाँ पर कुछ नहीं बताया गया, तो सिंपली हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर टास्क टू जो भी आपकी टास्क होने वाले उसे आपको यहाँ पर क्या करना है, जाकर के अपलोड कर देना है। यहाँ पर भी टास्क को चेक नहीं करता है, कोई भी आप फाइल अपलोड करेंगे इसका यहाँ पर एक यही प्रॉब्लम है कि यहाँ पर ये अपलोड हो जाएगा। लेकिन एक फ़ायदा भी है, जिसे सिर्फ और सिर्फ सर्टिफिकेट चाहिए वो लोग यहाँ पर इस टाइप से टास्क को कंप्लीट कर पाएंगे और सर्टिफिकेट को अपने नाम कर पाएंगे। लेकिन हाँ, सर्टिफिकेट आप लोग तभी लीजिएगा जब इस फील्ड के बारे में आपको थोड़ी बहुत भी नॉलेज होगी, तो ही जाकर के ये सर्टिफिकेट आप सभी को आगे काम आएगी। सो फाइनली दूसरा टास्क भी कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर मार्क एज कंप्लीट के यहाँ पर ऑप्शन हमें दिख रहा है, जिस पर हमें जाकर के क्लिक करना होगा। सो फाइनली मैंने उसे कट कर दिया, बहुत टाइम लगा रहा था। यहाँ पर नेक्स्ट टास्क का भी हमें ऑप्शन मिल चुका है, तो हमारा दूसरा टास्क भी कंप्लीट हो चुका है। हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट टास्क पे जैसे हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका टास्क थ्री हो जाएगा, जो कि हमारा लास्ट टास्क होने वाला है। इसे कंप्लीट करने के बाद आप सभी को यहाँ पर एक वैल्यूएबल सर्टिफिकेट मिलने वाला है, जो कुछ इस टाइप का यहाँ पर दिखने वाला है। तो यहाँ पर हम लोग अपने टास्क को फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं। Using visualisation to present insights, यहाँ पर आपको विजुअलाइजेशन टूल का यूज करके प्रेजेंटेशन को बनाना होगा, उसमें सारे डाटा को यहाँ पर फिल करना होगा। यही आपका यहाँ पर टास्क होने वाला है। टास्क के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दी गई है। Please develop a dashboard that we can present to the client at our next meeting. Display your data summary and result of analysis in dashboard. यहाँ पर आपको क्या करना है, एक डैशबोर्ड बनाना होगा, जो कि अगले मीटिंग में आपके डैशबोर्ड को, आपके प्रेजेंटेशन को यहाँ पर क्लाइंट को दिखाया जाएगा, क्या क्या डाटा यहाँ पर होनी चाहिए उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड कर दी गई है। हालांकि ये डैशबोर्ड कैसा होना चाहिए ये सारी चीज़ें आप देखेंगे, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ डैशबोर्ड किस टाइप का होना चाहिए। यहाँ पर आपको पीपीटी वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसे एक बार आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। सारे रिसोर्सेज को मैं यहाँ पर भेज दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पर, तो इसके इसे देख करके भी आप लोग यहाँ पर हेल्प ले सकते हैं या फिर इसे ही मॉडिफाई करके यहाँ पर आप लोग अपलोड भी कर सकते हैं। तो फटाफट यहाँ पर अब हम लोग टास्क को अपलोड करते हैं। यहाँ पर एक बेसिक ट्यूटोरियल वीडियोस भी यहाँ पर दिया गया है, जिससे आप सभी ये जान पाएंगे कि पावर बीआई को कैसे यूज किया जाता है। ठीक है, उसके बाद एक एक्सएमएल फाइल भी, सॉरी एक एक्सेल फाइल भी यहाँ पर आपको दी गई है, the data set from the Stockade Central की तरफ से। यहाँ पर इसे भी आप लोग एक बार देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ड्रॉप your file पे जाकर के क्लिक करना है। जो भी आपका टास्क थ्री होने वाला है उसे आप सभी को यहाँ पर अपलोड कर देना होगा।
फाइनली आप देखेंगे यहाँ पर हमारा तीसरा टास्क भी कंप्लीट हो चुका है, जहाँ पर हमें कम मार्क एज कंप्लीट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर हमें जाकर के क्लिक करना होगा। जैसे हम लोग क्लिक करेंगे हमारा टास्क यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। सो फाइनली इसमें एक प्रॉब्लम है, ये आगे नहीं बढ़ेगा। तीसरे टास्क को कंप्लीट करने के बाद ये आगे नहीं जा रहा था। मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम ना हो। जैसे हम लोग टास्क थ्री को हमने यहाँ पर कंप्लीट किया, यहाँ पर कुछ शो ही नहीं हो रहा था। आप देखेंगे यहाँ पर कोई सर्टिफिकेट का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर टास्क तो आपका कंप्लीट हो गया, आपको simply go to the task overview page में फिर से चले जाना है। यहाँ पर एक बटन दिख जाएगा आपको टास्क के थ्री में ही लास्ट में आपको यहाँ पर जाकर के क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर डाउनलोड your certificate का आपको ऑप्शन दिख जाएगा, मतलब आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर मिल चुकी है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड होकर आ जाएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पर आदित्य आनंद के नाम से, जो कि मेरा नाम है, एक सर्टिफिकेट भी यहाँ पर आ चुका है, जो कि data analytics consulting virtual internship program को मैंने कंप्लीट किया है। किस डेट को मैंने कंप्लीट किया उसके बारे में भी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। सो फाइनली कुछ इसी तरीके से आप लोग kpgm के data analytics virtual internship program को कंप्लीट कर पाएंगे। इनकेस अगर कोई भी डाउट रह जाती है, कोई भी प्रॉब्लम रह जाती है, तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे इंस्टा भी कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर आप सभी को मैंने एग्जाम्पल आंसर भी भेज रखा है और जो भी सारी रिसोर्सेज, यूजफुल रिसोर्सेज है इस प्रोग्राम के लिए, वो सारे रिसोर्सेज मैंने आपको वहाँ पर भेज रखा है। इसी के साथ उम्मीद करूंगा आज की वीडियोज आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।